Hello dear all students, very good morning to all of you. और आप आज मैं आपको कुछ बहुत ही बेहतरीन चीज़ बताने वाला हूँ। सो, मेरा वीडियो को स्किप मत करना प्लीज़, क्योंकि वो आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट वीडियो है, specially for tenth standard who are in the board examinations. जो भी जी एस ई बी में है, यानी गुजरात बोर्ड से अगर एग्ज़ाम देने वाले हैं और जो टेंथ स्टैंडर्ड में अभी पढ़ रहे हैं, जिनकी बोर्ड की एग्ज़ाम नज़दीक है, उनके लिए मैंने ये वीडियो स्पेशली बनाया है जो स्पेशली साइंस के ऊपर है। मेरे ऐसे तीन वीडियोस होंगे, ये मेरा पहला वीडियो उसके ऊपर है जो साइंस में आने वाली बोर्ड एग्ज़ाम में। मेरी बात ध्यान से सुनना, ये वीडियो को स्किप मत करना प्लीज़। भले आप मुझे लाइक करो, सब्सक्राइब नहीं करोगे, लाइक नहीं करोगे चलेगा, लेकिन ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। ये मैं इस ये आपको ये मैं बताने जा रहा हूँ कि ये वीडियो में मैं आपको आने वाली आपकी बोर्ड एग्जामिनेशंस में कौन से क्वेश्चंस वेरी IMP रहेंगे बोर्ड एग्जाम्स में, जो गुजरात बोर्ड से बिलोंग करते हैं, चाहे वो इंग्लिश मीडियम में पढ़ते हो, चाहे गुजराती मीडियम में भणता हो, चाहे वो हिंदी मीडियम में पढ़ते हो, लेकिन जो गुजरात बोर्ड से एग्जाम देने वाले वो सभी स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो बहुत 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 काम का है, क्योंकि मैं इसमें सारे के सारे बोर्ड की एग्ज़ाम में आने वाले आपको सारे के सारे IMP क्वेश्चंस देने वाला हूँ। तो ये वीडियो प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा और ये ध्यान से देखिएगा। इसको आप इसमें से जितने भी मैंने क्वेश्चंस बता रहा हूँ वो सारे के सारे क्वेश्चंस अगर आप अच्छी तरह से लर्न कर लोगे तो आप बोर्ड में अच्छे से अच्छे मार्क्स से पास होंगे। अगर 80 मार्क का पेपर है तो आप अगर उसमें चाहें तो 70 प्लस स्कोर कर सकते हैं, अगर इसको सीरियसली लेंगे तो। दूसरी बात, जिनको सिर्फ पास होना है उनके लिए भी ये मेरे तीनों तीन वीडियोस बहुत काम के होंगे। और सिर्फ जिसको अगर 30 प्लस मार्क लाने हैं, सिर्फ उसको पासिंग ही चाहिए, जिसको अगर आगे जाके कॉमर्स में जाना है, साइंस फील्ड नहीं चूज़ करना है, तो वो सिर्फ इतना ये मेरा पहला वीडियो देख लेंगे तो भी पास हो जाएंगे। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आपको सिर्फ उतना ही करना है। हाँ, अब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ मेरा topic. So it is the topic of tenth standard. मैं स्पेशली यहाँ पे दिखा रहा हूँ, टेंथ स्टैंडर्ड है, केमिस्ट्री का टॉपिक है। मेरे पास देखिए नवनीत की डाइजेस्ट है, मैं जिसमें से आपको ये बताने जा रहा हूँ। अगर जिसके जिसके भी पास नवनीत की डाइजेस्ट है, चाहे वो गुजराती मीडियम में हो, चाहे वो हिंदी मीडियम में हो, चाहे वो इंग्लिश मीडियम में हो, जो G S E B board को एग्ज़ाम देने वाले हैं बोर्ड की, उसकी बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ क्वेश्चन नंबर्स बताने जा रहा हूँ। मैंने भी कुछ क्वेश्चन नंबर निकाले हैं जो अभी मैं, ये मेरा पहला वीडियो है वो केमिस्ट्री पे है। वैसा ही मेरा एक दूसरा वीडियो रहेगा जो फिजिक्स पे रहेगा और तीसरा वीडियो मेरा, अ, बायोलॉजी पे रहेगा। तो I will start my videos, मतलब आई, मैं आपको अभी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देने जा रहा हूँ, जिसमें से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ चैप्टर नंबर 1 से। अब अगर आपके पास नवनीत की डाइजेस्ट है तो उसको फॉलो कीजिएगा, अगर हो सके तो नवनीत की डाइजेस्ट हाथ में ले लीजिएगा। केमिस्ट्री किसकी डाइजेस्ट लेनी है साथ में, केमिस्ट्री गुजराती में हो तो रसायन विज्ञान, हिंदी में भी रासायनिक विज्ञान ही होगा, ठीक है। अब मैं आपको क्वेश्चन नंबर बताने जा रहा हूँ, जैसे कि चैप्टर नंबर 1 है chemical reaction and its equation. जैसे मैं यहाँ से आपके सामने क्या चैप्टर ओपन करने जा रहा हूँ, this is the chapter.
Chemical reactions and its equation. पहला चैप्टर है chemical reaction and its equation, ठीक है। तो ये मेरा चैप्टर है, ये मेरा मोबाइल नंबर है, अगर आपको कुछ कांटेक्ट करना है तो this is my mobile number, ठीक है। आप इसको भी देख सकते हैं, मेरे दोनों के दोनों नंबर अवेलेबल है। फर्स्ट वाले नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। So this is my first chapter, मतलब केमिस्ट्री का पहला चैप्टर है chemical reaction and its equation. जैसे उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन है मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ। Question number four chapter number one से देखिए, डाइजेस्ट में मैं बताने जा रहा हूँ, जैसे कि डाइजेस्ट में ओपन कर रहा हूँ, फर्स्ट चैप्टर है, इस तरीके से आपको पता चल जाएगा जो मैं बताने जा रहा हूँ। तो question number four is here, question number four, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन है, what is meant by unbalanced chemical reaction. तो वही है question number four, question number five, this one is the question number five, state important properties या state the properties of the balance chemical equation, ठीक है। वैसा ही तो क्वेश्चन नंबर फोर मैं अगेन बोल रहा हूँ, चैप्टर नंबर वन में से क्या क्या लर्न करना है for the board examination. Chapter number four one में से लर्न करना है क्वेश्चन फोर, क्वेश्चन नंबर एट और नाइन और ten, question number eight nine ten जो इंटेक्स क्वेश्चन है आपकी टेक्स्ट बुक के, जो पेज नंबर छः पे दिए हैं, वो भी ये डाइजेस्ट में नंबर है एट नाइन टेन। जैसे मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ चैप्टर नंबर वन में से क्वेश्चन नंबर एट नाइन टेन, यहाँ पे इंटेक्स लिखा ही है, अगर ध्यान से देख पाओ तो। What should the magnesium ribbon be released या क्लीन्ड ओके बिफोर द, मेरा ये मोबाइल की वजह से मुझे दिख नहीं रहा है क्वेश्चन। तो what should be, what should a magnesium ribbon be clean before the burning in air, ठीक है। वैसे ही क्वेश्चन नंबर नाइन है, तो ये क्वेश्चन बैलेंस इक्वेशंस का है, क्वेश्चन नंबर टेन है, ठीक है। तो मैं अभी क्वेश्चन नंबर बताने जा रहा हूँ, again I am telling question number chapter number one में से question four five nine eight nine ten, ठीक है। देन जहाँ पर मैंने इस राउंड किए हैं वो सारे के सारे very much I M P question है for the board examination. Four और फाइव को लाइटली करना है, पर जितने भी राउंड किए उसको कंपलसरी आपको लर्न करना है, ठीक है। अब आ रहा है question number twelve, question number fifty fourteen, question number fifteen, question number sixteen, question number seventeen, that are very much I M P question for the board examinations. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है वो है हमारी पाँच रिएक्शंस में से, टोटल हमारी पाँच रिएक्शन है पहले चैप्टर में। एक है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, दूसरी है डीकम्पोजिशन रिएक्शन, तीसरी है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, चौथी है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन और पांचवी है रेडॉक्स, मतलब कि रिडक्शन और ऑक्सीडेशन दोनों ही। तो ये पांचों पाँच करनी है कंपलसरी, पर उसमें से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो हमारा है, question number twelve, I am showing you the question number twelve here. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है what is meant by combination reaction, तो ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है। वैसे ही क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा है what is called exothermic chemical reaction, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है respiration is the exothermic reaction, why, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन हमारा है what is mean by decomposition reaction, ठीक है। वैसे ही सब क्वेश्चंस रहेंगे आगे आगे, तो आपको मैं ये जस्ट बताने जा रहा हूँ। तो again I am showing you question number twelve, question number fourteen, question number fifteen, question number sixteen, question number seventeen, eighteen. Eighteen one mark का क्वेश्चन है जो आपको बोर्ड में वन मार्क का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देन ट्वेंटी, अब इंटेक्स में देखना है ट्वेंटी वन, 21, अ, वो क्वेश्चन 21 है इंटेक्स का, ठीक है, पेज नंबर 10 पे। Then question number 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, ये जितने भी मैंने राउंड किए हैं ना, इतने क्वेश्चंस वेरी मच IMP है for the board examination from the first chapter. Again I am revising question number 12, 14, 15, 16, 17, 23 है हमारा, अ, ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का ही है मेरे ख्याल से। 23 क्वेश्चन नंबर है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का ही है, मैं जस्ट आपको दिखा रहा हूँ ये area. Question number 23 is what is mean by displacement reaction, ठीक है। वैसे ही 24 है डबल डिस्प्लेसमेंट का, उसके बाद है, अ, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन का। तो ये सब क्वेश्चंस है। पीछे आपको रेडॉक्स रिएक्शन भी दिया है, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन है, आपको पता चल जाएगा whenever you are open your digest of Navneet. So question number 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 and question number 30 and 32 जो इंटेक्स के हैं। ये हो गया हमारा फर्स्ट चैप्टर। इसके अलावा हमको इसमें से और भी क्या पूछ सकते हैं बोर्ड के एग्जाम में, तो एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक रिएक्शंस की डिफरेंस पूछ सकते हैं। दूसरा है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन का डिफरेंस पूछ सकते हैं। तो ये दोनों के डिफरेंसेस लर्न करने हैं। नाउ और एक बात है, जैसे कि शॉर्ट नोट लर्न करनी है कोरोजन और रेंसिडिटी, क्योंकि कोरोजन को खास लर्न करना है क्योंकि चैप्टर नंबर 3 में भी अगेन रिवाइज होगा, ठीक है। तो कोरोजन और रेंसिडिटी की रिएक्शंस है और 5 रिएक्शन तो मैंने बोली दी है, कॉम्बिनेशन है, डिकम्पोजिशन है, डिस्प्लेसमेंट है, डबल डिस्प्लेसमेंट है, रेडॉक्स रिएक्शन है, लाइक that, ठीक है, प्रिसिपिटेशन है, ये सब लर्न करना है। डी, अ, कॉम्बिनेशन के भी टाइप्स है और डिकम्पोजिशन के भी टाइप्स है, वो इस बार देख लेना। Okay, now to the topic of chapter number 2। ये चैप्टर 1 हो गया, अब मैं चैप्टर 2 के बारे में, मेरा वीडियो थोड़ा फास्ट रहेगा लेकिन आप शांति से दोबारा इसको ठीक से देखना। देखिए मेरा ये वीडियो बहुत काम का है, इसको स्किप मत करना अगर आपको बोर्ड में अच्छी, अच्छे मार्क्स से साइंस में पास होना है तो, 10th standard specially. Okay, now the chapter number 2 of acid base and salt. Acid base and salt, ठीक है, एसिड बेस और सॉल्ट के अंदर हम लोग जा रहे हैं। मैं चैप्टर को ओपन करने जा रहा हूँ फटाफट से। Yes, so now the chapter number 2 acid base and salt, ये दिख रहा है आपको chapter number 2 acid base and salt. अगर गुजराती मीडियम से बिलोंग कर रहे हो तो भी चलेगा, हिंदी मीडियम से बिलोंग करोगे तो भी चलेगा, क्वेश्चन नंबर वही के वही डाइजेस्ट के अंदर दिए हैं, ठीक है। So now chapter number 2 question number 1 and 2, question number 1 and 2, question number 3 is intext question है, वो भी करना है। क्वेश्चन नंबर 4 जो बहुत ही काम का है, और एक्टिविटी जो है गैस को एच टू गैस कैसे इवॉल्व होता है, जो सेक्शन डी में पूछा जाने वाला सवाल है ये वाला, जिसमें पॉपअप साउंड होते हैं, अम, अ, कैंडल जलाते हैं तो, ठीक है। तो ये वाली एक्टिविटी है एक्टिविटी नंबर 2.3, और ये बहुत काम की एक्टिविटी है बोर्ड के लिए, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर 1 2 मैंने बोल दिया, इंटेक्स क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 है, then activity 2.3। Now question number 6 7 8 9, question number 6 7 8 9 balance करना है केमिकल इक्वेशंस को। क्वेश्चन नंबर 13 16 17 18 21, जितने भी मैंने राउंड किए हैं बहुत ही IMP सवाल है। क्वेश्चन नंबर 13 16 17 18 21।
Then twenty two twenty three मैंने जिसको राउंड नहीं किया है उसको थोड़ा लाइटली लेना, लेकिन जिसको राउंड कर रहा हूँ वो बहुत ही IMP है। Twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, thirty one, ठीक है। इसमें से मैंने कुछ क्वेश्चंस को आप देख रहे हो, मैंने कुछ राउंड किए और राउंड किए हुए क्वेश्चंस को खास ध्यान से देख लेना और ध्यान से लर्न करना ही है अगर आपको बोर्ड में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो। तो twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven, thirty one, ठीक है। Now question number thirty five is very very much IMP, जो पीएच स्केल है, ठीक है। Question number thirty eight is again IMP, क्योंकि इंपॉर्टेंस ऑफ पीएच है जो बोर्ड में टोटल पाँच है, उसमें से कोई भी एक पूछी जाती है, ठीक है। इंपॉर्टेंस ऑफ पीएच वाला question number thirty eight. Now question number forty nine to fifty seven, forty nine से लेके फिफ्टी सेवन को वेरी मच IMP देना, क्योंकि उसमें से ज़्यादा से ज़्यादा बोर्ड में पूछा जाता है। Question number forty nine, question number fifty two, question number fifty four और क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन। ये मेरा चैप्टर नंबर टू चल रहा है एसिड बेस का। मैं आपको फोर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन ओपन करके दिखा रहा हूँ। ये था थर्टी फाइव नंबर का question, write the note on pH scale, ठीक है। Question number thirty eight importance of pH, ये बहुत ही IMP है। Then question number forty nine, write a short note on sodium hydroxide N A O H, बहुत ही काम का सवाल है, बहुत ही काम का सवाल है, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू मैंने बोला था write the short note on bleaching powder, ठीक है, write the short note on bleaching powder. Then question number fifty two है, फिफ्टी, फिफ्टी सेवन है, ठीक है, ये है write a short note on plaster of Paris. Question number fifty four है N A two C O three, मतलब ये है baking soda, washing soda, sorry washing soda है, ये फिफ्टी टू, फिफ्टी थ्री है बेकिंग सोडा वाला, फिफ्टी टू है ब्लीचिंग पाउडर वाला। तो ये सवाल आपको बहुत ही बहुत ही बहुत ही काम के हैं चैप्टर नंबर टू से, ठीक है। नाउ मैं आ रहा हूँ चैप्टर नंबर थ्री पे। चैप्टर नंबर थ्री, सॉरी मेरा वीडियो थोड़ा बड़ा जा रहा है, पंद्रह मिनट तक हो जाएगा, लेकिन मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा कि आपका वीडियो शॉर्ट से शॉर्ट खत्म हो जाए। Chapter number three now metal and non metal. Chapter number three में से मेटल एंड नॉन मेटल, हाँ एक्सरसाइज तो सभी की करनी ही करनी है, लेकिन ये मैं कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बता रहा हूँ। नाउ चैप्टर नंबर थ्री है मेटल एंड नॉन मेटल्स, ठीक है। मेटल एंड नॉन मेटल्स में से बहुत ही काम के सवाल, question number one, question number two, question number four, question number five, जिस पे मैंने राउंड किए उसको बहुत बहुत ध्यान से करना। Question number seven and eight है वो इंटेक्स है। Question number nine, ten, eleven, twelve, उसमें इलेवन ट्वेल्व को मैंने राउंड किया है, यहाँ पर मैंने three four sorry two four five को राउंड किया है। ये है chapter number three metal and non metal. Then question number thirteen, fourteen, twenty one, question number thirteen, fourteen, fourteen number का सवाल बहुत काम का है, जो गाला के पेपर्स में भी आपको एक्स एंड वाई सब्सटेंस करके दिए हैं। डाइजेस्ट के अंदर आपको, अ, मेटल्स के नाम दिए हैं, एल्यूमिनियम, जिंक एटसेट्रा एटसेट्रा नाम दिए हैं, कॉपर।
पर शायद तक बोर्ड एग्जाम में उसको ट्विस्ट करके पूछा जाए, एल्यूमिनियम यानी कि अगर मेटल्स के नाम चेंज करके उसको एक्स वाई जेड बनाए, गाला में ऐसा क्वेश्चन है, ठीक है, सेक्शन सी में है, तो ये एक बार देख लेना, ये बहुत ही काम का सवाल है, इसको मुझे राउंड करना रह गया, पर क्वेश्चन नंबर 14 को आप राउंड कर लेना, बहुत ही काम का सवाल है। Then question number twenty one, twenty one है aqua regia. What is aqua regia? किसी स्टूडेंट को पता ही नहीं होता कि एक्वारीजिया क्या है, तो एक्वारीजिया नाम का सवाल यहाँ पर है, बहुत काम का है, जो चैप्टर नंबर 3 से बिलोंग करता है। Chapter question number 17, then 23 reactivity series है, ठीक है, रिएक्टिविटी सीरीज में भी काफ़ी काम की है। 24, 25, 29, then question number 31, 32, 33 and 34, these are the very much IMP questions from this chapter, chapter number 3, 31, 32, 33, 34, ठीक है। 14 को भी खास ध्यान से करना। देन 41 नंबर का क्वेश्चन आएगा, पहले रु-, रुको मैं और बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 37, 38, 39, ये भी बहुत IMP है। Question 40, 41, 41 is very much IMP, 42 is the thermite process, 44, 51, ये जितने भी मैंने राउंड किए हैं चैप्टर के अंदर, मैंने जितने भी राउंड किए हैं वो सारे के सारे राउंड बहुत काम के IMP questions है, तो ध्यान से रखना, ये ध्यान रखना है इसको, ठीक है। ये मेरा फोटो देख लीजिए या वीडियो में देख लीजिए, मैं चैप्टर नंबर 1 को फिर से मैं थोड़ा फोकस कर रहा हूँ आपको ताकि आप देख पाओ। ये मेरा, अ, चैप्टर नंबर 1 के मैंने जो क्वेश्चंस लिखे हैं वो है। नीचे क्वेश्चन नंबर चैप्टर नंबर 2 के बारे में दिया है, चैप्टर नंबर 2 के बारे में मैंने कुछ क्वेश्चंस निकाले हैं, वो क्वेश्चन नंबर है यहाँ पे। अगर कुछ मैं अगर बोलने में रह गया हो तो यहाँ पे से नंबर्स देख लेना। चैप्टर नंबर 3 है हमारे इंटेक्स क्वेश्चंस, ये है, मैं सॉरी चैप्टर नंबर 3 में से जितने भी सवाल काम के हैं वो सारे के सारे मैंने क्वेश्चंस यहाँ पर मैंने बता दिया है। Again I am revising about the chapter number 3 fast. IMP questions में question number 14, 21, 17, 24, 31, 32, 33, 34, 37, 38, 39, 41, 42, 44, 40, 51। 51 है एलोय का, वो बहुत काम का है, ध्यान रखना। 44 है हमारी इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस का, तो ये क्वेश्चंस हमको खास लर्न करने हैं। एलॉय और कोरोजन पे शॉर्ट नोट पूछी जाती है। और एक डिफरेंस टेबल है जो आपके एक्स्ट्रा एक्सरसाइज के बाद ऑप्शनल एक्स्ट्रा क्वेश्चन दिए, जिसमें है difference between calcination and roasting, ये बहुत पूछा जाता है। Calcination and roasting and metal and non metal की फिजिकल प्रॉपर्टीज, ये भी बार बार पूछा जाता है, ठीक है। Now I am going to the turn the page and chapter number 4 पे मैं जा रहा हूँ, जो बहुत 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 काम का चैप्टर है और सबसे बड़ा केमिस्ट्री का चैप्टर है। Now the chapter number 4 of the chemistry, carbon and its compound. I am opening my chapter. पहले मैं, अ, मेटल एंड नॉन मेटल्स में से कुछ बता देता हूँ आपको जो बताना था। चाहे क्वेश्चन नंबर जो 51 ये था, 44 है इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस जो बहुत काम का है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 51 जो है एलोई पे, ये आप सब देख लेना। Okay, now I am going to the chapter number 4, carbon and its compound. Carbon and its compound जो बहुत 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 काम का चैप्टर है, ठीक है। अब आ रहे, क्योंकि देखिए बोर्ड में से टोटल 80 मार्क का पेपर होता है, तो 3 पार्ट करते हैं केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी में। तो 27 मार्क्स का अगर मतलब 80 अपॉन 3 करोगे तो 26 थ्री ज़ा होता है 78, ठीक है। तो मतलब 27 मार्क्स का केमिस्ट्री पूछा जाएगा, 27 मार्क का। और अभी तो मतलब, मतलब ऑप्शन के साथ देखने जाओ तो कम से कम 30 टू 35 मार्क्स का सिर्फ केमिस्ट्री आएगा।
तो जिसको सिर्फ पास होना है अच्छी तरह से, वो ये चार चैप्टर को, ये मैंने दिए हैं क्वेश्चंस को अच्छी तरह से लर्न करेंगे, बहुत काम में आएगा, बहुत काम में आएगा। Yes, now chapter number four, carbon and its compound. मैं यहाँ पे जा रहा हूँ। जे भी गुजराती मीडियम में भणता हो, अदरवाइज जो भी हिंदी मीडियम में पढ़ते हैं, जो गुजरात बोर्ड से बिलोंग करते हैं, उनके लिए और मार्च में एग्जाम आने वाली बहुत बहुत काम का वीडियो है। इसको स्किप मत करना, इस वीडियो को बहुत ध्यान से आ, सुनिएगा और आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उसको पूरे गुजरात में फैलाइएगा, ठीक है, ताकि आपके सारे फ्रेंड्स को ये काम में आ जाए। ये देखो, हम लोग तो सिटी में रहते हैं, मैं एक्चुअली अहमदाबाद से बिलोंग करता हूँ, तो अगर अहमदाबाद में तो मतलब अहमदाबाद है, राजकोट है, सूरत है, ये सब तो बड़ी सिटीज़ है, वहाँ पर तो सब जगह पे कोचिंग क्लासेस होते हैं। लेकिन अगर आपके कोई दोस्त है, कोई भाई है, कोई भी बहन है, कोई भी अगर हमारे जो भी स्टूडेंट्स हैं जो गाँव से बिलोंग करते हैं, जो गामड़ा में रहता हो, जहाँ पे फैसिलिटीज़ कम है, तो वहाँ पर इसको खास पहुँचाना ताकि वो लोग इसको अच्छी तरह से कर पाए, ठीक है। और आपके पास अभी भी टाइमिंग है तो इसको जितना भी हो सके उतना जल्दी अच्छी तरह से करना। Yes, now I am going to the chapter number four. Chapter number four में Very IMP question है, क्वेश्चन नंबर फाइव, सिक्स, टेन, इलेवन और पाँच, छः, दस, ग्यारह मैंने लिखा है ना, वो एक जैसे क्वेश्चन है। तो पाँच, छः, दस, ग्यारह, उसमें से अगर आप पाँच को अच्छी तरह से लर्न करोगे तो आपको छः, दस, ग्यारह अपने आप आ जाएंगे, यानी वो सेम लाइक क्वेश्चन है। Again I am telling you, question number पाँच, छः, दस और ग्यारह, ये चारों चार सवाल एक ही पैटर्न के हैं। तो आपने अगर पांचवें क्वेश्चन को या छठे क्वेश्चन को या दसवें क्वेश्चन को अच्छी तरह से लर्न किया, बाकी के तीन अपने आप आ जाएंगे। वैसे ही क्वेश्चन नंबर सेवन, एट और नाइन एक जैसे सीरीज के हैं, तो आप सेवन, एट, नाइन को लर्न करोगे तो अपने आप आ जाएगा। मैं क्वेश्चन सिर्फ ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ चैप्टर नंबर फोर में से, जैसे कि ये है क्वेश्चन नंबर फाइव, देखिए आप, या फिर मैं क्वेश्चन नंबर इलेवन दिखा रहा हूँ। तो ये क्वेश्चन नंबर इलेवन है, ये क्वेश्चन नंबर टेन देख लो। यहाँ पर दिया है हमको कि explain the formation of the covalent bond of the oxygen molecule, मतलब मॉलिक्यूल के ऊपर है। ये है नाइट्रोजन मॉलिक्यूल। वैसा ही क्वेश्चन नंबर फाइव है वो हाइड्रोजन पे है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, सॉरी हाँ, क्वेश्चन नंबर फाइव है वो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल पे है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखने जाओगे तो क्लोरीन मॉलिक्यूल पे। इन शॉर्ट मॉलिक्यूल वाला सवाल है और सभी की पैटर्न एक जैसी है। वैसे ही क्वेश्चन नंबर सेवन को देखोगे आप तो सेवन नंबर का जो क्वेश्चन है वो है formation of H two O molecule. वैसे ही क्वेश्चन नंबर नाइन है मीथेन, जो बहुत काम का सवाल है। मतलब ए, आप सेवन को करोगे तो एट नाइन अपने आप आ जाएगा, पाँच को करोगे तो छः सात, सॉरी छः दस ग्यारह ऐसे ही आ जाएंगे। मतलब ये छः सातों सात सवाल है ना, वो एक दूसरे से रिलेटेड है, इसमें से कोई भी एक सवाल बोर्ड में आ सकता है। Now question number one two three four just learn करने हैं। Question number thirteen is very very much I M P, allotropes of carbon, carbon के अपर स्वरूप, ठीक है, कार्बन के कौन सा एलोट्रॉप्स है, जैसे ये डायमंड है, ग्रेफाइट है, फुलरीन है, उसको लर्न करना है। Chapter question number thirteen very much I M P. Question number sixteen again catenation property, catenation property of, one minute just minute, question number sixteen catenation property, ठीक है, कैटिनेशन प्रॉपर्टी मतलब कार्बन की ब्रांच प्रॉपर्टी होती है। मैं जस्ट ये एलोट्रॉप ऑफ कार्बन का सवाल है ये, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, देख लीजिए एक बार। देन क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में जस्ट आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये है कैटिनेशन प्रॉपर्टी, ठीक है, this is the catenation property of carbon.
तो ये भी लर्न करना। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए सभी की डाइजेस्ट में यही क्वेश्चंस दिए हैं, अगर आप गुजराती मीडियम हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हो तो भी चलेगा। तो question number again I am, देखो यहाँ पे देख भी सकते हो क्वेश्चन दिख रहे हैं 5 6 10 11 7 8 9, then 13 16 24 26, 13 16 24 26, 20 सॉरी 25 26। 25 में है अल्केन, अल्कीन, अल्काइन, जो कार्बन के मतलब हाइड्रोकार्बन्स है। अल्केन होगा तो सिंगल बॉन्ड होंगे कार्बन कार्बन के बीच में, अल्कीन होगा तो डबल बॉन्ड होंगे, अल्काइन होगा तो ट्रिपल बॉन्ड होंगे। इसका मैंने वीडियो मेरा अपना खुद का बनाया हुआ है, तो आपको मैं ये भी शेयर करूंगा। तो अल्केन, अल्कीन, अल्काइन ग्रुप है, इसको भी अच्छी तरह से लर्न करना। अल्केन में क्या होता है, वो सिंगल बॉन्ड मतलब सैचुरेटेड बॉन्ड होता है, अल्कीन में डबल बॉन्ड होता है, अल्काइन में डब-, ट्रिपल बॉन्ड होता है। इसके सारे के सारे एग्जाम्पल्स के साथ जो आपकी टेक्स्ट बुक में भी दिए हैं और आपकी डाइजेस्ट में भी ये वाले दिए हैं, ठीक है। Methane, ethane, propane, butane, अ, प्रोपेन, ब्यूटेन, अ, ठीक है, ethane, methane, propane, butane, pentane और हेक्सेन, इस तरीके से। वैसे आपको इथीन मीथीन वाला करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर 25, 26 काम के हैं। 26 में just me time showing you, yes, uh, yes, ये सारे के सारे क्वेश्चंस करने हैं। क्वेश्चन नंबर 27 अगेन, क्योंकि वो है साइक्लोहेक्सेन पे, वैसा ही उसके सामने क्वेश्चन नंबर 30 में, मतलब आगे थोड़ा दिया है, 32 में शायद तक दिया है, यस 38 में दिया है साइक्लोपेंटेन। तो क्वेश्चन नंबर 27 करना है, देन बी बेंजीन करना है क्वेश्चन नंबर 28, ये खास लर्न करना। तो क्वेश्चन नंबर 26, देन 27, 28, 24 में सारे के सारे स्ट्रक्चर्स दिए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 में सारे के सारे स्ट्रक्चर्स भी दिए हैं, वो भी याद करना आप, ये वाला जस्ट ये 32 वाला भी है, ठीक है। तो मैं अभी क्वेश्चन नंबर से बोल रहा हूँ, अभी ज़्यादा बोलूँगा तो क्योंकि ऑलरेडी 20 मिनट का वीडियो हो चुका है। तो question number 13, 16, 24, sorry 25, 26, then 24 all alkane group, then 30, 31, sorry 30, 27, 28, 32, 30, sorry, uh, 30, 27, 28, 22, uh, sorry 32, then 33, 34, 35, 38, 39। ये इंटेक्स क्वेश्चन है, पर ये ध्यान में रखना, बेंजीन साइक्लोबेंजीन मैंने बोला है, ठीक है, साइक्लो, अ, पेंटेन वाला बोला है। 33, 34, 35, 38, 39, ये सारे के सारे जितने भी मैंने राउंड किए वो बहुत ही IMP सवाल है। देन 59 एस्टरीफिकेशन बहुत काम का है। 65 मिशेल, जो इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जाता है बोर्ड के एग्जाम के अंदर, ठीक है। Now question number 63 and 64, और बीच में रह गए क्वेश्चन नंबर 42, 45, 47, 48, हाँ 43 भी है, 55 भी है, 52, 53, 58। तो इतने सवाल है, एक बार देख लीजिए, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो this is the very much IMP questions for the board examinations. अगर आप इतने लर्न कर लोगे तो आपको अच्छी तरह से बोर्ड में मार्क्स आ जाएंगे। ये केमिस्ट्री का था, अभी मैं आपको दूसरा वीडियो में मेरा सेंड करूंगा। Thank you, thank you and best of luck for the board examinations. Thank you. आपके जितने भी भाइयों को जो जहाँ पर नहीं है, जिनको ट्यूशन्स नहीं है या बेचारे जिनको सच में ज़रूरत है, तो उनको सच में ज़रूरतमंद को भेजिएगा, आगे बढ़ाइए। Thank you so much.